बावाजी के आशिवास से मैंने अपनी श्रीखण महादेवजी की यात्रा बहुत अच्छे से पूरी की और इस यात्रा के बारे में मेरे को बावाजी चैनल से संपूर जानकारी मिली जिसके जरिये मैंने यात्रा की और जय भोले बावाजी की समीति के साथ मैंने यात्रा अ बहुत अच्छे से संपोर किया और मैं चाहती हूं कि अपने जीवे में एक बार सब लोग अपनी यात्रा श्रीकण महादेर जी की यात्रा जरूर करें उसका लिए थोड़ी अपनी तयारी बढ़िया से करके आएं बिल्कुल मेंटली और फिजिकली तोलों फिट होके आएं क्योंकि यहां पर ना ही तो रेस्क्यू है और ना ही कोई हैल्प करने वाला है इसलिए आप अपने ऊपर ध्यान देखे बढ़िया से तयारी करके आएं क्योंकि यह यात्रा और यात्राओं कि अपेक्षाफ बहुत कठिन है असान नहीं है इसलिए सब लोग अच्छे से आ रहे हैं तो अपने साथ रेंकोर चाता थोड़ा बहुत खाने का समान और पानी यह जरूर लेकिया और एक अच्छी कंपनी की बहुत अच्छी कंपनी के टॉर्च जरूर अपने पास रखते हैं क्योंकि यहां पर लाइट की कोई अब्यवस्ता नहीं हुए और हम लोगो अच्छाहताट को शुरू की थी जाओं गाऊंसे उसके बाद हम नेसे कालीटॉप मने हम लोगों पतां क्योंकि शूर्षो थक कहिते इसलिए आप अगर निगलें तो जल्दी से अंधेरे में निकलके अपना टैंट जल्दी से बुक करवा लें उसके बाद हम लोग अगले दिन एक बज़े के करीब रात के एक बज़े हम लोग बाबजी के दर्शन के लिए निकलें लेकिन रश इतना ज्यादा होने के कारण हमें बाबजी के दर्शन करते-करते एक बज़िया तो बहर कर और मौसम भी बहुत खराब हो चुका था ओले पढ़ने लगे ते उसके बाद हम लोग दीरे दीरे नीचे उतरे नीचे उतरते उतरते हमें रात हो गई इसलिए टौर्च बढ़िया कंपनी के लिए क्योंकि रात में फिर आना गलेशियर पार करना और जरने पार करना बहुत मुश्किल हो जाता है और आप सुरक्षित अपने टैंट तर वापस आजयें इसका पूरा ध्यान रखिए उसके बाद हम लोग भीमदवारी हमने इस्टे किया इस्टे करने के बाद हम लोग फिर वापस चलें फिर हमने काली टॉप पे फिर से इस्टे किया और अराम करके सुबह हमने 3-3 मजे के करीब अपनी यात्रा नीचे की ओर फिर प्राराम करी और हम लोग अराम से नीचे उ आपनारे हो ठाया झालारे लो लोगोगות के तिन आपनारे हो जड़ाएं को करते हैं